कि यह हम सब लोगों को बहुत खेद है और जिस तरह से यह जो हाथसा सड़क हाथसा हुई कि इसको लेकर के हमारी सरकार भी बहुत ज़्यादा सोक वेक्त करते हैं और जिस तरह से मैं सरकार के प्रतिनिदी के रूप में यहाँ पे उपस्तित हुई मैं भी जिस तरह से अभी यहां पे देखी हमारे सभी जन प्रत्री दिये प्रशाशन के सभी अधिकारी गड़ है और अचानक ऐसी घटना होने के बाद जिस तरह से अभी यहां पे मैं देख पा रही हूँ कि किसी के पती नहीं है, किसी के पिता नहीं है, किसी की बहन नहीं है, किसी की मा नहीं है, अचानक ए घटना में और बहुत बड़ी घटना है, इस घटना में छोड़ करके उनके परिवार जनों को चले गए, हम ऐसे दुख के घड़ी में, ऐसे पहाड जैसे दुख, जो अचा वाकई में ऐसे इस्थिति देखकर के मुझे कुद भी बहुत दुख हो रहा है और मानली मुक्मंत्री जी ने जो हमारे जो मृतक परिवार है उनके लिए उन्होंने मुझे जो जानकारी लगी है चुकि ब्रेक फेल होती तो ब्रेक फेल होने से गाड़ी सीधे आगे बढ़ती और जब पूरी चलते हुई आई गाड़ी और अचानक ऐसी घटना हुई है उसकी हमने मानली मुक्मंत्री जी ने भी प्रशासन को निर्देश किये हैं कि उसकी बारशा का कारकम था और जाते समय ते इन लोगों ने अच्छे से गए हैं वापशी में लोगों ने एक तो ओभर लोडिंग भी ठी और पुरें परिवार से लोग थे उस तरीका से यह बतारें कि पुरें परिवार के वार्यां के लोग थे तीन चार लोग उमरिया के थै ब प्राइवर को पुलिस अपने हिरासत में लिए और उसके उपर पुरी कारवाहि होगा. कॉन से परिवार के ते अधिवासी समाच के थे और जितने बैठे हुए थे वो सब भी आधिवासी थे और जो वाहंचालक था वो भी आधिवासी था. हम से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकोन को दबाए